Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे NCERT class fifth Hindi chapter six chithi ka safar का प्रश्न उत्तर। तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक चिट्ठी का सफ़र चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। हम लोग प्रश्न उत्तर करते हैं। तो देखिए क्या है इसमें, प्रश्न उत्तर है कि गांधी जी को सिर्फ उनके नाम और देश के नाम के सहारे पत्र कैसे पहुंच गया होगा। तो क्या है प्रश्न आपका, गांधी जी को सिर्फ उनके नाम और देश के नाम के सहारे पत्र कैसे पहुंच गया होगा। तो उत्तर क्या लिखेंगे इसका कि गांधी जी बहुत मशहूर व्यक्ति थे, इसलिए उन तक उनके नाम और देश के नाम के सहारे पत्र पहुंच गया होगा। उसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न है कि अगर एक पत्र में पते के साथ का नाम हो तो क्या पत्र जगह पर पहुंच जाएगा। तो देखिए क्या लिखेंगे कि हाँ, पत्र ठीक जगह पर पहुंच जाएगा। उसके बाद देखिए फिर आपका तीसरा प्रश्न है कि नाम ना होने से क्या समस्याएं आ सकती है। तो उत्तर लिखेंगे कि नाम ना होने से पत्र किसका है ये पता लगाना थोड़ा मुश्किल होगा। चौथा प्रश्न है कि पैदल हड़कारों को किस किस तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता होगा। तो उत्तर लिखेंगे कि पैदल हड़कारों को कठिनाइयों से भरे रास्तों से जाना पड़ता होगा और उन्हें मौसम को मार भी आ, मौसम को मार भी सहन करनी पड़ती होगी। जो मौसम का मार होता है, यानी कि कैसा मौसम है, अच्छा है, सर्दी गर्मी बारिश क्या है, तो जब रास्ते पे चलते हैं तो उस सब तरह के मौसम को भी उसको झेलना पड़ता होगा। उसके बाद देखिए फिर है प्रश्न कि अगर तुम किसी को चिट्ठी लिख रहे हो तो पते में यह जानकारी किस क्रम में लिखोगे। तो देखिए यहाँ पे है जैसे कि आपका है गली मोहल्ले का नाम, घर का नंबर, राज्य का नाम, खंड का नाम, कस्बे शहर गांव का नाम, जनपद का नाम नीचे दी गई जगह में लिखो। तो देखिए इसमें हम क्या लिखेंगे, तो देखिए तुमने इस क्रम में ही क्यों लिखा। तो यहाँ पे देखिए उत्तर लिखेंगे, पहले लिखेंगे हम घर का नंबर, गली मोहल्ले का नाम, खंड का नाम और उसके बाद कस्बे शहर या गांव का नाम। उसके बाद फिर देखिए जनपद का नाम, राज्य का नाम। हमने इस हमने पता इस क्रम में इसलिए लिखा क्योंकि पता लिखते समय छोटी भौगोलिक इकाई से बड़ी भौगोलिक इकाई की तरफ बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए छठा प्रश्न है कि अपने घर पर कोई पुराना या नया पत्र ढूंढो, उसे देखकर नीचे लिखे प्रश्नों के जवाब लिखो।
तो देखिए इसमें क्या है कि प्रश्न किसने लिखा, तो क्या लिखेंगे कि प्रश्न मेरे भाई ने लिखा। उसके बाद है कि किसे लिखा, तो किसे लिखा, तो पत्र हमारी दादी के लिए लिखा। उसके बाद फिर है कि किस तारीख को लिखा, तो किस तारीख को लिखा, तो यह पत्र 26 फरवरी 2019 को लिखा। उसके बाद देखिए फिर है कि यह पत्र किस डाक खाने में तथा किस तारीख को पहुंचा, तो देखिए किस तारीख को, तो यह पत्र रोहिणी डाक खाने में 27 फरवरी 2019 को पहुंचा। उसके बाद फिर देखिए फिर है कि यह उत्तर तुम्हें कैसे पता चला, तो देखिए कैसे पता चला, तो देखिए यह उत्तर हमें पत्र को देखकर पता चला। तो इस तरह से हम लिखेंगे। तो ये आपका प्रश्न उत्तर ख़त्म हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। और आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.